हमारे इस चैनल पर आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ हिंदी शिक्षण विधियाँ। इसका पार्ट थर्ड, दो पार्ट इसमें पहले हो चुके हैं। सोलह विधियाँ, आठ आठ विधियाँ दो वीडियो में अपन पढ़ चुके हैं। ये तीसरा वीडियो है, पार्ट थर्ड। ये वैसे सभी एक जो एग्ज़ाम है हिंदी हिंदी के first grade, second grade, third grade सबके लिए इम्पोर्टेंट, लेकिन REET के लिए स्पेशल है। लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए है। आज इस वीडियो में अपन नौ विधियां पढ़ने जा रहे हैं। नंबर एक, साहचर्य विधि, व्याख्यान विधि, प्रदर्शन विधि, श्रुत लेखन अभ्यास विधि, दल शिक्षण विधि, प्रयोगशाला विधि, व्यतिरेकी विधि, हर्बर्टीय विधि और समवाय विधि। तो अंत तक देखते रहिए हमारे इस चैनल को, इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। सर्वप्रथम आती है साहचर्य विधि। नाम से स्पष्ट है, साहचर्य। इसकी जन्मदाता, इस विधि की जन्मदाता श्रीमती मोंटेसरी है। इस विधि में कई प्रकार के चित्रों को, खेलने की वस्तुओं को एक कमरे में इकट्ठी कर ली जाती है। फिर क्या होता है, इन वस्तुओं तथा चित्रों के नाम उस कार्ड पर लिख दिए जाते हैं, उन चित्रों पर लिख दिए जाते हैं। इन कार्डों को आपस में मिलाया जाता है। इन कार्डों को उन बच्चों को कहा जाता है कि आप इन चित्रों को, ये चित्र था इसका अपन ने कार्ड में डिवाइड कर दिया उसके, और उसको बच्चों को कहते हैं कि इन कार्डों को आपस में मिला के वापस चित्र का निर्माण करो। या फिर बच्चों को छांटने के लिए दिया जाता है कि बच्चे छांटिए इसमें से। छात्र अपना अभ्यास करते हैं। इस प्रकार लगातार अभ्यास करने से बालकों में सृजनात्मक शक्ति का विकास होता है। यह विधि यह विधि निचली कक्षाओं हेतु, प्राइमरी सेक्शन हेतु सही समझी जाती है। बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है कि निचली कक्षाओं के लिए, प्राइमरी सेक्शन के लिए सबसे उपयुक्त जो विधि है वो कौन सी है? साहचर्य विधि। इससे बालक जल्दी गति से सीखता है। दूसरी व्याख्यान विधि, नाम से स्पष्ट है, व्याख्यान, लेक्चर है ना। शिक्षकों के अर्जित ज्ञान के आधार पर व्याख्यान देना, भाषण देना, किसी बात टॉपिक पर अपना व्याख्यान सुनाना बालकों को।
ये उच्च कक्षाओं के लिए ज़्यादा कारगर मानी जाती है, क्योंकि बड़ी कक्षाओं के बच्चे व्याख्यान में समझ पाते हैं और उस टॉपिक को क्लियर कर पाते हैं। ये पद्धति बहुत सरल समझी जाती है, लेकिन ये अमनोवैज्ञानिक है। यह पद्धति अमनोवैज्ञानिक मानी जाती है, क्योंकि इसमें न तो ज्ञान प्राप्त करने की रुचि उत्पन्न कर सकती की जा सकती है और न ही बालक को क्रियाशील बनाया जा सकता है। अतः यह पद्धति अनोवैज्ञानिक, अमनोवैज्ञानिक मानी जाती है। तीसरी प्रदर्शन विधि। इस विधि में कक्षा के कमरे की दीवार पर चित्र लगा दिए जाते हैं। कमरे की दीवार पर क्या होता है, चित्र लगा दिए जाते हैं, या अपन रोलअप बोर्ड पे या किसी चार्ट के द्वारा कोई प्रदर्शन करते हैं। बालक क्या करता है, दीवार पर लटके चित्र के वर्णों से मिलते हुए वर्ण के कार्ड छांट कर निकालता है। प्रदर्शन विधि कहलाती है। इसमें क्या होता है, बच्चों को अच्छा लगता है, मनोरंजन मंजन मनोरंजनात्मक शिक्षण होता है, बच्चा खेल खेल में सक्रिय रहता है और वाचन करना सीख जाता है प्रदर्शन विधि के अंदर। अब आता है श्रुत लेखन अभ्यास विधि। श्रुत लेखन, सुनकर लिखना, नाम से स्पष्ट है। आप जब नाम का इसका संधि विच्छेद करोगे, श्रुत श्रुत प्लस लेखन, यानी सुन करके बच्चा लिखता है और उसका अभ्यास करता है, ऐसी विधि श्रुत लेखन अभ्यास विधि कहलाती है। शायद आपको समझ में आ गया होगा। इस विधि में अध्यापक स्वयं बोलकर छात्रों के लिए लिखने का अभ्यास करवाता है। छात्रों की, इससे क्या होता है, छात्रों की वर्तनी संबंधी दोषों को दूर किया जा सकता है कि अपन बोलेंगे, अध्यापक बोलेगा, बालक उसको लिखेगा, फिर उसको जांचेंगे तो उसकी वर्तनी संबंधी जो दोष है वो हम दूर कर सकते हैं। सुनकर लिखने की क्षमता बालक की विकसित होगी कि बालक सुन करके समझ करके उसको लिखेगा तो बालक की एक क्षमता विकसित हो जाती है। इससे लेखन शक्ति को विकसित करना, बालक की लिखने की शक्ति, कैपेसिटी को, राइटिंग कैपेसिटीज को डेवलप करना इसका मेन उद्देश्य है। ये तीन इसके मुख्य उद्देश्य माने जा सकते हैं। अगला आता है दल शिक्षण विधि। नाम से स्पष्ट है, दल, समूह बना करके। इसमें क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा टीचर मिलकर के अध्यापक निरंतर उद्देश्यपूर्ण ढंग से किसी एक छात्र समूह के लिए का आयोजन, प्रस्तुतिकरण तथा मूल्यांकन के उत्तरदायित्व का निर्वाह करते हैं। इससे छात्र एक दूसरे के निकट आते हैं और अपनी समस्याओं का हल करते हैं। अपने टीचर्स के संपर्क में आएगा दल, छात्र दल। दो या दो से अधिक शिक्षक निरंतर उद्देश्यपूर्ण ढंग से किसी एक छात्र समूह को, दो या दो से अधिक टीचर मिलकर के एक दल को जब पढ़ाएगा, पाठों का आयोजन करेगा, उसका प्रेजेंटेशन करेगा, उसका मूल्यांकन करेगा, तो बालक अपनी समस्याओं का निदान कर सकते हैं, टीचर्स के संपर्क में आएंगे बालक। ये होती है दल शिक्षण विधि। प्रयोगशाला विधि। आधुनिक काल में कक्षा शिक्षण में छात्रों की क्रियाओं तथा उनके सक्रिय भाग ने पृथक कक्ष या प्रयोगशाला स्थापित करके बालकों को पढ़ाना प्रयोगशाला विधि होती है। इसमें विभिन्न प्रकार के जो सामग्री होती है, जैसे सामाजिक पढ़ाते हैं तो उसकी लैब डेवलप करना, हिंदी पढ़ाते हैं तो लिंग्विस्टिक लैब बनाना, उससे पढ़ाना। इसमें क्या होता है, छात्र स्वक्रिया द्वारा ज्ञान अर्जित करता है, बालक खुद स्वक्रिया करता है उस प्रयोगशाला में और फिर ज्ञान अर्जित करता है। छात्रों में आत्मानुशासन विकसित किया जा सकता है इससे। यह विधि खर्चीली है क्योंकि इसमें काफ़ी यंत्र वगैरह लगाने पड़ते हैं, प्रयोगशाला स्थापित करनी पड़ती है, इसलिए इसको सबसे ज़्यादा खर्चीली मानी गई है। सातवीं व्यतिरेकी विधि, व्यतिरेक विधि। इसमें दो भाषाओं का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। दो भाषाओं का तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है, तो वो है व्यतिरेक विधि। इसके द्वारा मातृभाषा और कोई भी द्वितीय भाषा का वैज्ञानिक अध्ययन करना, अध्ययन किया जाता है। मातृभाषा और उसके साथ सेकंड लैंग्वेज, इन दोनों का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है, वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। तुलनात्मक अध्ययन के द्वारा समान और असमान संरचनाओं में कोई असमान संरचनाओं के अभ्यास पर इसमें विशेष रूप से बल दिया जाता है। हर्बर्टीय विधि, हर्बर्ट, हर्बर्ट की पंचपदीय जो ये विधि भी कहलाती है, इसके जन्मदाता हर्बर्ट हैं। इन्होंने इस विधि में पांच पद बताए हैं। पांच पदों द्वारा पाठ का शिक्षण कराया जाता है, ऐसा बताया है हर्बर्ट महोदय ने, इसीलिए इसको हर्बर्टी विधि कहा है। पहला जो इसका पद है वो प्रस्तावना, दूसरा विषयोपस्थापन, तीसरा तुलना, चौथा सामान्यीकरण और पांचवा प्रयोग। पहला आता है प्रस्तावना। प्रस्तावना पिछले पाठ की पुनरावृत्ति भी हो सकती है। प्रस्तावना से मतलब पिछला पाठ में पाठ, पाठ की कुछ बातों का पुनरावर-, पुनरावर्तन करना, पुनरावृत्ति करना, ये भी एक प्रस्तावना हो सकती है। और वर्तमान में जो प्रसंग चल रहा है उसका वर्णन करके भी प्रस्तावना की जा सकती है। वो है प्रस्तावना पहला पद। दूसरा पद विषयोपस्थापन। मुख्य भाव से, मुख्य भाव के अनुसार पाठ को या दो या तीन अन्वितियों में बांट लिया जाता है, वो होता है विषयोपस्थापन, विषय का उपस्थापन कर लेना।
उपभागों में बांट देना पाठ को। तीसरा आता है तुलना। हर्बर्ट महोदय ने बताया कि तुलना, वर्तमान पाठ की तुलना बालकों के संचित ज्ञान से की जाती है, जिसमें जैसे अपन भाषा का काठिन्य निवारण करते हैं वो इस तुलना पद में काउंट होता है। चौथा, सामान्यीकरण। भाषा शिक्षण के इस स्तर में पुनरावर्ती के प्रश्न आते हैं। सामान्यीकरण में भाषा शिक्षण के इस स्तर में पुनरावर्ती के जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो इस सामान्यीकरण में आते हैं। अगला आता है पांचवा पद प्रयोग। इस पद में भाषा के पाठों में छात्रों को कुछ अभ्यास कराया जाता है, गृह कार्य दिया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है, ये प्रयोग के अंतर्गत आता है। ये पांच है हर्बर्ट की विधि में पांच पद बताए हैं। अब आती है समवाय विधि। यह व्याकरण की व्यवहारिक शिक्षा देने के लिए एक स्वाभाविक और रुचिकर विधि मानी जाती है समवाय विधि। इसी के साथ हिंदी शिक्षण विधि का ये टॉपिक यही समाप्त होता है। आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।